Hello everyone, welcome back to Towards Success again. तो आज यहाँ फिर से आपके लिए लेकर आ गए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ जो कि चल रही है। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं सेट नंबर 19 को। तो ये क्वेश्चन सारे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इसको अंत तक ज़रूर देखिए। साथ ही इस वीडियो का फ्री पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया गया है। तो स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट क्वेश्चन से। मतलब कि ये टेस्ट क्वेश्चन आपको मैंने उस टेस्ट क्वेश्चन में से पूछा है जो कि मैंने कल आपको 20 क्वेश्चन पढ़ाए थे। लास्ट में एक टेस्ट क्वेश्चन होता है जिसका आंसर मैं सबसे पहले बताती हूँ, देन क्वेश्चन की सीरीज़ को स्टार्ट करती हूँ। तो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, Mogadishu is the capital of which country? Mogadishu इनमें से कौन सी कंट्री का कैपिटल है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सोमालिया। अब आ गए हैं क्वेश्चंस पे अपने। तो पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है, who has been appointed as the India's ambassador to the World Trade Organization WTO, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनीवा में है। ठीक है, डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनीवा में है। तो इंडिया से इसके एम्बेसडर कौन अपॉइंट हुए हैं? ब्रजेंद्र नवनीत, सेंथिल पंडियान सी, पंकज कुमार बंसल, एम सिलवेंद्रन। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सेंथिल जी अपॉइंट हुए हैं इंडिया के ambassador to the World Trade Organization जो कि जेनेवा में है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 2 है, the Udani Sitanadi tiger reserve was that was recently in the news is located in which state? ठीक है, ये टाइगर रिजर्व कौन से स्टेट में है जो कि हाल ही में अभी न्यूज़ में था? क्यों न्यूज़ में था आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ऑप्शन है आपके मध्य प्रदेश, कर्नाटका, वेस्ट बंगाल या छत्तीसगढ़। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छत्तीसगढ़ में ये टाइगर रिजर्व है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 है, who was the India's first chief of defence staff? ठीक है, इंडिया के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन रहे हैं इनमें से? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। General Bipin Rawat, general Arjan Singh, general Vijay Kumar Singh, general Manoj Mukund Naravane. तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, बिपिन रावत जी जो कि अब जिनका देहांत हो चुका है वो इंडिया के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 है, Pungkucholam is a folk dance of which state? ठीक है, ये कौन से स्टेट का फोक डांस है? केरला, मणिपुर, मध्य प्रदेश या कर्नाटका? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मणिपुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 है, which national park is located in the Nilgiri hills and is the part of Nilgiri biosphere reserve? ठीक है, इनमें से कौन सा नेशनल पार्क नीलगिरी हिल्स में है लोकेटेड और साथ ही ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट भी है? तो ऑप्शन है आपके Sariska national park, Simlipal national park, Bandipur national park या साइलेंट वैली नेशनल पार्क। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Bandipur national park, जो कि लोकेट कहाँ पर है? नीलगिरी हिल्स में है and is also a part of Nilgiri biosphere reserve. Next question पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 6 है, the capital of France known for the Eiffel Tower and Louvre museum is. Capital बताना है फ्रांस का क्या है, जिसके लिए फ्रांस किसके लिए फेमस है? आईफिल टावर, टावर के लिए फेमस है और लूवर म्यूजियम के लिए है। ठीक है, तो फ्रांस का कैपिटल क्या है? पेरिस, रोम, बर्लिन या मैड्रिड। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पेरिस। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है, which state of India is given the popular name of India's bread basket? ठीक है, इनमें से कौन से स्टेट को ये नाम से बुलाया जाता है India's bread basket? Punjab, Maharashtra, Assam या उत्तर प्रदेश। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंजाब। ठीक है, पंजाब को क्या कहते हैं? इंडिया का ब्रेड बास्केट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, who is the only Indian to have won the United Nations award in the field of human rights. ठीक है, ह्यूमन राइट्स के फील्ड में इनमें से कौन अकेले इंडियन है जिन्होंने वॉन किया है यूएन, यूएन का अवार्ड, यूनाइटेड नेशंस का अवार्ड? वर्गीस कुरियन, एला भट्ट, कांशी राम या फिर बाबा आमटे। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, Baba Amte won the United Nations award in the field of human rights. याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है, Sheikh Hasina who recently secured a record fourth consecutive term as prime minister of Bangladesh. ठीक है, Sheikh Hasina consecutive fourth time ये बन गए हैं प्राइम मिनिस्टर बांग्लादेश के। Belong to which political party? इनकी पॉलिटिकल पार्टी बताने की कौन सी है? Bangladesh National Party BNP, Jatiya Party, Awami League या बांग्लादेश जमाते इस्लामी। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Awami League. ठीक है, Awami League is the political party जिससे शेख हसीना बिलोंग करती हैं। एंड इंपॉर्टेंट याद रखेंगे कि फोर्थ कॉन्जिक्यूटिव टाइम ये बन गए हैं prime minister. Next question, question number ten है, which state in India is set to release its human development index report for tribal groups, becoming the second state to do so after Kerala. ठीक है, तो जैसे कि आपको पता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की रिपोर्ट आई है फॉर ट्राइबल ग्रुप्स के लिए। ठीक है, तो आपको बताना है इनमें से सेकंड कौन आया है और दूसरी तरफ केरला यहाँ पर फर्स्ट आया है। तो तमिलनाडु, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश या महाराष्ट्र। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, Karnataka. Karnataka second number पे आया है, केरला फर्स्ट नंबर पे आया है। किसमें? Human development index report for tribal groups. Next question पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, the Buddhist site Vaishali and Nalanda are situated in which of the following states. ठीक है, बुद्धिस्ट साइट्स हैं ये वैशाली और नालंदा, कौन से स्टेट में सिचुएटेड है इंडिया के? छत्तीसगढ़, बिहार, तेलंगाना या उड़ीसा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार में ये वैशाली और नालंदा बुद्धिस्ट साइट सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, the longest continuous wall in India, the second longest in the world, is at dash fort. इनमें से कौन सा फोर्ट लॉन्गेस्ट कॉन्टिन्यूस वॉल है इंडिया में और second longest in the world है? ठीक है, कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, मेहरानगढ़ या फिर कंगरा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, Kumbhalgarh fort is the longest continuous wall in India and the second longest world में है। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, who among the following was appointed as India's first Lokpal. India के पहले लोकपाल कौन बने हैं? Justice A K Sikri, justice N V Ramana, justice Pinaki Chandra Ghosh या जस्टिस एस ए बोबडे। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, justice Pinaki Chandra Ghosh has been appointed as the India's first Lokpal. याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 है, Dhimsa is an official folk dance of which state? Dhimsa कौन से स्टेट का ऑफिशियल फोक डांस है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, राजस्थान या कर्नाटका? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आंध्र प्रदेश का ये धिमसा ऑफिशियल फोक डांस है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। Next question, which is the largest national park in India? Largest national park आपको बताना है इंडिया में कौन सा है। Sundarban national park, Kaziranga national park, Hemis national park या नारगुले नेशनल पार्क? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, Hemis national park is the largest national park India में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 है, Puszta's grassland are situated at, ये कहाँ पर सिचुएटेड है? साउथ अफ्रीका, चाइना, हंगरी या यूएसए? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, हंगरी में ये सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 पे आ गए हैं इसी के साथ। गाइस वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। टुवर्ड्स Success का आपका एक लाइक हमें बहुत सपोर्ट करता है ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाने के लिए। क्वेश्चन है आपका, which of the following given devices is use for counting blood cells? ठीक है, इनमें से कौन सी डिवाइस यूज़ होती है ब्लड सेल को काउंट करने के लिए? हैमलेथोमीटर, सिस्कोमीटर, हेमोसाइटोमीटर या हेमोसाइटोमीटर? साइटोमीटर की स्पेलिंग देख लेंगे, दोनों में बहुत अलग है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, haemocytometer is used for counting the blood cell, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 है, Manas national park a UNESCO world heritage site है ये, ठीक है, आपको पता होगा। A UNESCO world heritage, a UNESCO world heritage site है ये, आपको पता होगा। ये कहाँ पर सिचुएटेड है? बिहार, अरुणाचल प्रदेश, असम या झारखंड? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, असम में ये है, ठीक है, मानस नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, which country is host and chair of the forty sixth session of UNESCO's world heritage committee in 2024? अभी यूनेस्को की बात हुई, अब यहाँ पर बात हो गई है कि यूनेस्को का जो ये वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी हुआ था 2024 में फोर्टी सिक्स्थ सेशन, इसको होस्ट और चेयर कहाँ पर हुआ है ये? तो ये होस्ट और चेयरमैन, तो ये होस्ट कौन सी सिटी में हुआ है? तो ये होस्ट कौन सी कंट्री में हुआ है? यूके, चाइना, इंडिया या नेपाल? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ने इंडिया में हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे इंडिया में हुआ है ये host. Next question, question number 20 है, लास्ट क्वेश्चन है, who has been nominated as the chairman of Supreme Court Legal Services Committee? ठीक है, S C L S C, ठीक है, कौन बने हैं chairman Supreme Court Legal Services Committee के, नॉमिनेट हुए हैं मतलब? Justice B R Gavai, justice Vikram Nath, justice Manoj Kumar Gupta, justice Ritu Bhare. तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, Justice B R Gavai has been nominated as the chairman of Supreme Court Legal Services Committee. ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अब आगे हैं इसी के साथ अपने टेस्ट क्वेश्चन पे। आपसे क्वेश्चन मैंने पूछा है, the longest continuous wall in India, the second longest in the world, is at dash fort. ठीक है, कौन से फोर्ट में, कौन सा फोर्ट मतलब सेकेंड लॉन्गेस्ट वर्ल्ड में है और लॉन्गेस्ट कॉन्टीन्यूस वॉल इंडिया में है? कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़, मेहरानगढ़ या कंगरा। तो आपका ऑप्शंस ये सारे हैं, आपको कमेंट सेक्शन में इसका करेक्ट आंसर बताना है। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। Thank you guys for thank you guys for watching Towards Success. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें टुवर्ड्स Success का। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए हम लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। Thank you.